जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 17 जुलाई और 18 जुलाई 2022 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या योग बनेंगे और इन सभी योगों का, नक्षत्रों का, ग्रहों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। फिर वो आपकी शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो सबसे पहले इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 17 जुलाई का दिन, ये कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि सुबह दस बजकर पचास मिनट तक है, जिसको विनायक चतुर्थी कहते हैं। शतभिषा नक्षत्र रहेगा। सौभाग्य नाम का योग बना हुआ है, जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, बड़ा ही उत्तम योग है। अब इस दिन चंद्रमा कुंभ राशि में है और सूर्य कर्क राशि में प्रवेश कर चुके हैं पुनर्वसु नक्षत्र में। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का दोपहर 12 बजे से दोपहर के बारह बजकर पचपन मिनट तक। लेकिन इस दिन एक और ग्रह का राशि परिवर्तन है, बुध का राशि परिवर्तन। बुध इस दिन मिथुन राशि से निकलेंगे और कर्क राशि में गोचर करेंगे। सूर्य जहां पहले से मौजूद हैं तो सूर्य के साथ बुधादित्य राजयोग बनेगा। अब 18 जुलाई, तो ये सोमवार का दिन है, श्रावण मास का प्रथम सोमवार यानी सावन का पहला सोमवार है, जो बहुत ही शुभ और पवित्र और सिद्ध दिन माना जाता है। पूर्व भाद्रपद नक्षत्र इस दिन रहेगा। पंचमी तिथि सुबह 9 बजे तक, उसके बाद षष्ठी लग जाएगी। शोभन नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा सुबह साढ़े छह बजे राशि बदलकर मीन राशि में आ जाएंगे, जिससे गजकेसरी योग बनेगा, क्योंकि यहाँ गुरु मौजूद हैं। और सूर्य कर्क राशि में बुधादित्य योग बना रहे हैं। अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। तो पहले 17 जुलाई के बारे में बात करते हैं। 17 जुलाई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? एक तो आप इस दिन जो आपके पास खाली समय होगा उसका आनंद ले सकेंगे, क्योंकि ये रविवार का दिन है तो खाली समय आपको मिलेगा। जो गवर्नमेंट जॉब पे हैं, जो प्राइवेट जॉब पे हैं, उनको आज छुट्टी बिल्कुल मिलने वाली है। तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि बेवजह की खरीदारी ना करें। बेवजह पैसा खर्च करने से आपको खुद को रोकना होगा, वरना जरूरत के समय आपको पैसों की कमी हो सकती है। आप सभी पारिवारिक कर्जे खत्म करने में कामयाबी हासिल करेंगे।
प्रेम जीवन में थोड़ा सा सावधानी रखें, क्योंकि आज बात बात में ही प्रेमी को आपकी कोई बात चुभ सकती है। तो आपसे, इससे पहले कि वो आपसे रूठे, आप अपनी गलती का पहले ही एहसास कर लें और उन्हें मना लें। इसके अलावा परिवार के साथ समय बहुत अच्छा बीतेगा, पारिवारिक जीवन अच्छा रहने वाला है, स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं दिख रही है आज के दिन। काफी वक्त बाद आपको ऐसा लगेगा कि आपका, आपके जीवन साथी के साथ एक शांत दिन बीता है, जब किसी तरह की कोई टेंशन नहीं है, कोई विवाद नहीं है, बस सिर्फ और सिर्फ प्रेम है और प्रेम से बढ़कर कोई एहसास नहीं। तो आज आपसी विश्वास बढ़ेगा, आपसी समझ बढ़ेगी, तो ये जो दिन है इस हिसाब से आपके लिए बड़ा अच्छा रहने वाला है। अब इस दिन बुध का भी राशि परिवर्तन है और बुध आपके ग्यारहवें भाव में, आपके बारहवें भाव में बुधादित्य राजयोग बनाएँगे। इसकी वजह से आप किसी महत्वाकांक्षी योजना में प्रवेश कर सकते हैं। कोई साझेदारी का प्रस्ताव आपके लिए आ सकता है। राजनीति या सामाजिक क्षेत्रों में शामिल लोगों के लिए आज दिन अच्छा रहेगा। आज आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि देखने को मिल सकती है। कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात हो सकती है। जो जातक व्यापार करते हैं उनके लिए दिन अच्छा है। कोई अतिरिक्त कार्य भी आपके सामने आ सकता है। अगर आप किसी तरह के बदलाव करने की कोशिश कर रहे हैं अपनी कामकाजी जीवन में, दुकानदारी करते हैं तो दुकान में कुछ बदलाव करना है आपको, तो उसके लिए अच्छा दिन है। नए चीजों का बदलाव आपके लिए नई एनर्जी देने का कार्य करेगा। परिवार में किसी तरह का कोई मांगलिक कार्य हो सकता है, उत्सव सा महसूस हो सकता है। अब आप अगर किसी कार्य में निपुण हैं और अपने उस कार्य को लोगों तक पहुँचा सकते हैं, तो आप उन चीजों का, उन चीजों को आप दिखाना शुरू करें, उन चीजों को आप प्रमोट करना शुरू करें, लोगों के सामने अपनी इस कला को लेकर आएँ। प्रेम का इजहार करने के लिए भी आज दिन है, लेकिन सिर्फ सोशल मीडिया तक ही सीमित ना करें, बल्कि मिलकर प्रेम का इजहार करेंगे तो अच्छा रहेगा। और सेहत आपकी अच्छी बनी हुई है, लेकिन फिर भी आप ज़्यादा मात्रा में पानी पियेंगे तो और अच्छा दिन आपके लिए साबित होने वाला है। अब इस दिन देखिए शाम को पाँच से सात के बीच में आपके लिए कुछ अच्छे कार्य हो सकते हैं। आज आप नीला रंग अगर पहनेंगे तो बहुत उत्तम रहेगा। अब बात करते हैं 18 जुलाई के बारे में। 18 जुलाई सावन का पहला सोमवार है। सावन का सोमवार भगवान शिव को समर्पित होता है। वैसे पूरा सावन का महीना ही भगवान शिव को समर्पित है, लेकिन सावन के पहले सोमवार जो शिव भक्त हैं व्रत करते हैं, भगवान शिव की आराधना करते हैं, तो आप भी संकल्प लेकर व्रत करें, भगवान शिव की आराधना करें, भगवान शिव की प्रिय वस्तुएँ उनका अभिषेक करें और साथ में शिव चालीसा का पाठ करें अपनी जरूरत के हिसाब से, अपने सामर्थ्य के हिसाब से, अपने आपके अंदर जितनी एनर्जी है उस हिसाब से। एक बार कर सकते हैं, ग्यारह बार कर सकते हैं, इक्कीस बार कर सकते हैं।
राशि की अगर हम बात करें कि क्या दिन आपका आज कैसा रहने वाला है, तो ये जो दिन है आपके लिए आपको किसी काम में किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद मिल सकती है और ये जो अनुभवी व्यक्ति की मदद मिलेगी ये आपके बड़े काम आने वाली है, क्योंकि किसी भी व्यक्ति की कोई बातें बड़ी एकदम दिल को छू जाती हैं और आपका काम में बड़े आपको कामयाबी मिलनी शुरू हो जाती है। पैसों के लेन देन करने से आपको सावधानी रखनी है। जब भी पैसों का लेन देन कर रहे हैं थोड़ा सावधानी रहकर करें, किसी के साथ मिलकर ही आप इस कार्य को करें। समय का सदुपयोग कर पाएंगे, कर पाएंगे, फायदा आपको जरूर होगा। कामकाज की स्थिति में स्थिति मजबूत रहेगी। आप अपनी जिम्मेदारियों के प्रति सजग रहेंगे, गंभीर रहेंगे। पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे। लव लाइफ भी आज जो है ठीक ठाक दिखाई दे रही है। अब गज केसरी योग बना हुआ है जो पैसे की आवक को बढ़ाने के लिए अच्छा माना जाता है। तो आज दोपहर तीन बजे से चार बजे तक का समय आपके लिए बहुत अच्छा है और रेड कलर आपके लिए उत्तम दिखाई दे रहा है, जो आपकी एनर्जी को बढ़ाने वाला होगा। अपने आसपास अगर आपको किसी तरह की बातें सुनने को मिलती हैं तो बिल्कुल याद रखें कि ये अफवाहें हैं, जो अफवाहें फैलाई गई हैं, किसी भी अफवाह को पर ध्यान ना दें, नजरअंदाज करें, वरना आपके लिए ये थोड़ा अच्छा नहीं होगा, क्योंकि उसकी वजह से आप अपने काम पर ध्यान नहीं दे पाएंगे। बाकी जो दिन है और मामलों में अच्छा है, पारिवारिक जीवन भी, प्रेम जीवन भी, बाकी सभी मामलों में ये दिन आपके लिए अनुकूल साबित होने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।